उपयोग जान लेते जैसा कि आज हम आपको बताने वाले हैं सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन के बारे में। आपने देखा होगा बहुत सारे डॉक्टर सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन मरीज को लगाते हैं या फिर प्रेस्क्राइब करते हैं। तो इस इंजेक्शन का यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है, किस किस बीमारी, किस किस समस्या में, आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी देंगे।
इस इंजेक्शन
इंजेक्शन का उपयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन में किया जाता है। जैसे अगर किसी मरीज को बैक्टीरिया इन्फेक्शन की वजह से कोई प्रॉब्लम हो गई है तो वहाँ पर डॉक्टर के द्वारा इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है, मरीज को लगाया जाता है।
और
और जैसा कि यूटीआई की समस्या में, यानी अगर किसी के मूत्र मार्ग में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो या, या यूटीआई में किसी प्रकार का कोई दिक्कत या परेशानी हो गई हो तो वहाँ पर भी डॉक्टर के द्वारा सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन का उपयोग करने के लिए मरीज को दिया जाता है या फिर पेशेंट को लगाया जाता है।
और
जैसा कि ईयर इन्फेक्शन, अगर किसी के कान में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो, जैसे कि वहाँ फोड़ा फुंसी या अदर किसी रीजन से कान में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो, तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा सिफ्ट सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन लगाया जाता है। और जैसा कि इस इंजेक्शन का उपयोग बोन एंड जॉइंट इन्फेक्शन की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है या फिर मरीज को लगाया जाता है अगर ये परेशानी रहता है तो।
और
और इस इंजेक्शन का उपयोग एब्डोमिनल इन्फेक्शन, अगर किसी के पेट में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है तो उस समय भी डॉक्टर के द्वारा सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है, मरीज को लगाया जाता है अगर उसे एब्डोमिनल रीजन में अगर इन्फेक्शन हो गया हो किसी भी कारण से तो। और जैसा कि सिफ्ट सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन का उपयोग लंग्स से संबंधित समस्या में, यानी अगर किसी के लंग्स में इन्फेक्शन हो गया हो तो वहां पर भी डॉक्टर के द्वारा सिफ्ट सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है। सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन लंग्स में अगर किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है तो वहां पर भी डॉक्टर के द्वारा सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है।
और।
इस इंजेक्शन का उपयोग मेनिनजाइटिस ब्लड इन्फेक्शन की समस्या में इस इंजेक्शन का उपयोग किया जाता है और इस इंजेक्शन का उपयोग टाइफाइड फीवर की समस्या में किया जाता है। और भी बहुत सारी जगह सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन का उपयोग डॉक्टर करते हैं। यह वीडियो सिर्फ नॉर्मल जानकारी के लिए है।